नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अरुण ठाकुर। आप मेरे साथ देख रहे हैं सर्किल ऐप। इस समय हम मौजूद हैं गाँव खांपुर में, जहाँ पर आज राष्ट्रीय सेवा योजना का कैंप लगा हुआ है। यह सात दिनों के लिए कैंप लगाया जा रहा है। जो हमारे साथ आज मौजूद हैं योजना के कार्यक्रम अधिकारी, हम उनसे बातें करते हैं। आखिर यहाँ पे बच्चों से क्या कुछ कहा जाता है, क्या कुछ इन्हें सिखाया जाता है और गाँव में किस किस क्या उद्देश्य है इनका और क्यों यह कैंप लगाया गया है, हम इनसे बातें करते हैं। नाम क्या है जी आपका?
मेरा नाम है दीनानाथ शर्मा है।
सर बताएँ, यहाँ पे जो कैंप लगाया जा रहा है एनएसएस का, क्या कुछ उद्देश्य लेकर के आप ये कैंप लगाते हैं और ये क्यों लगाया जाता है?
ये एक सरकार की योजना है, राष्ट्रीय सेवा योजना, इसे अंग्रेजी में एनएसएस नेशनल सर्विस स्कीम। इसमें ये भारत सरकार द्वारा चलाई हुई है। ये स्वामी विवेकानंद जी ने इसका शुरुआत ही हुई है। महात्मा गांधी जी की जो जन्म शताब्दी हुई थी, जब से इसका प्रारंभ हुआ है। तो इसका अर्थ होता है कि बच्चों को विद्यालय के स्तर पर ही कक्षा ग्यारह से एनएसएस दी जाती है इंटर कॉलेज में। ग्यारह और बारह दो साल में इनका कोर्स होता है। उसके बाद इन्हें एनएसएस के कार्यक्रम करने के बाद इन्हें सर्टिफिकेट मिलता है, जो ज़िंदगी में आगे काम आता है। दस नंबर मिलते हैं वैसे उस पर। इसका सिखाने का उद्देश्य, एनएसएस का उद्देश्य होता है नेशनल सर्विस स्कीम, राष्ट्र की हम सेवा की भावना बच्चों में किस प्रकार से भर सकें। तो ये बच्चे हैं, इन्हें शारीरिक और मानसिक विकास के साथ साथ इनका व्यक्तित्व का भी विकास हो सके, इनके अंदर राष्ट्र के प्रति भक्ति भावना रहे, देश सेवा की भावना रह सके। इस प्रकार से इन्हें राष्ट्रीय सेवा योजना के नाम से एक स्कीम सरकार ने चलाई है। इसमें सौ बच्चों की एक यूनिट होती है। सौ बच्चों की यूनिट की मान्यता में पचास बच्चों का एक साल, पचास वर्षों बच्चों का दूसरी साल में इनका विशेष शिविर लगाया जाता है और सौ बच्चे सामान्य शिविर में काम करते हैं। इनका कार्य होता है पौधारोपण और सफाई में विशेष कार्य करना। विद्यालय में हो, बाहर हो, इनकी भावना में, इनके खून में एक एक शब्द ये भर दिया जाता है कि हम राष्ट्र के प्रति कैसे समर्पित रहें, हम किसी जगह पर गंदगी को न होने दें, साफ सफाई के प्रति हम स्वयं जागरूक हों। इनका स्वयं सबसे पहले इन्हें स्व अनुशासन होता है, अनुशासन में रहते हैं कि हम कैसे देश की सेवा करेंगे। जब हम पहले अनुशासन में रहेंगे तब ही हम आगे कुछ कर सकते हैं। तो ये स्वयं अनुशासित रह करके और ये आगे वृक्षारोपण करना, मतदाता जागरूकता से संबंधित प्रत्येक व्यक्ति अपने मत का सदुपयोग करे। ये हमारे इसमें विशेष शिविर में कई होते हैं कार्यक्रम। जय जागरूकता, कुछ व्यक्ति कहते हैं कि हम अपने वोट को न न डालें, हमारा नेता कौन सा हमें कुछ खिलाने के लिए देता है। नहीं, अपने वोट का प्रयोग करें। हमारा कोई भी स्वयंसेवक इस बात को नहीं कहता कि किसी पार्टी को दो, दो, अपने वोट को व्यर्थ न जाने दें, कहीं भी डालें पर डालें, सौ परसेंट वोट होने चाहिए। एक तो जनता में ये जागरूकता दी जाती है। स्वच्छता के प्रति कि भाई आप अपने घर के आसपास गंदगी न फैलाएँ। सरकार घर घर में शौचालय हैं, बेटियाँ आजकल बाहर शौचालय के लिए न जाएँ, बाहर गंदगी न हो, इसकी भी जानकारी सरकार ने शौचालय बनवा दिए हैं, परंतु ये लोग गाँवों में अभी इतनी जागरूकता नहीं है कि उसमें अन्य सामान पड़ा हुआ और बाहर खुले में शौचालय के लिए जाते हैं। इसमें हमारे बच्चे भी पूर्ण गांव में जा कर के घर घर में यही जागरूकता कर रहे हैं कि माता बहनों से अनुरोध कि आप खुले में न जा कर के उन लेटरिनों का प्रयोग करें।
साथ यहाँ मौजूद हैं पूर्व माध्यमिक विद्यालय खानपुर के प्रधानाचार्य जी। हम उनसे भी बात करते हैं कि आज उन्होंने यहाँ पे एक बौद्धिक चर्चा की है, तो क्या कुछ बच्चों को उपदेश दिया है और क्या कुछ उन्होंने कहा है।
आज एनएसएस के इस चौथे दिन यहाँ पे बौद्धिक चर्चा का कार्यक्रम रखा गया, जिसमें हमने बौद्धिक चर्चा में सबसे पहले ये चर्चा की। सबसे पहले तो ये बताया आज का आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है, तो महिला दिवस के उपलक्ष्य में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के कार्यक्रम पे चर्चा की और प्रकाश डाला। हमने बताया कि देखिए आज देश की अगर आधी आबादी हमारे यहाँ महिलाओं की है, अगर वो अनपढ़ होंगी तो निश्चित रूप से हमारा देश विकास नहीं कर पाएगा और विकसित श्रेणी में हम लोग नहीं खड़े हो सकते। इसके लिए हमने बताया कि आधी आबादी को निश्चित रूप से पढ़ना पड़ेगा। आप ये शिविर कर रहे हैं जो एनएसएस का, तो ये घर घर जाके चर्चा करेंगे कि भाई सभी महिलाओं को पढ़ना चाहिए और जो देश की अर्थव्यवस्था है और देश के विकास में अपना योगदान देना चाहिए। एक तो इस पर हमने चर्चा की। उसके बाद बौद्धिक चर्चा को ज्ञान चर्चा हुई, जिसमें हमने देश के बारे में भी इनको इनसे चर्चा की कि भाई राष्ट्रीय सेवा योजना का मतलब होता है हम देश की सेवा करें। तो देश की सेवा करना केवल यही नहीं होता है हम सीमा पर लड़ें वही देश की सेवा है। देश की सेवा का मतलब होता है कि जो हमें कर्म मिला है वो हम ईमानदारी और मेहनत से करें अपना, तो हम सब लोग अब देश की सेवा कर रहे हैं। इस पर भी हमने बहुत इनसे गहन चर्चा की कि हमें देश की सेवा कैसे करनी है। देश की सेवा का अर्थ यही नहीं है कि हम वहीं पर जाके लड़ें। उसके बाद हमने इनसे और चर्चा की कि इस देश को आगे बढ़ाने के लिए हमें जो राष्ट्रीय सेवा योजना का एनएसएस का कैंप चल रहा है, इसमें और किस तरह से हम इसको देश को आगे ले जा सकते हैं, कैसे क्या करना चाहिए, आपका कर्तव्य क्या है। एनएसएस का जो कार्यक्रम चल रहा है इसमें आप जो सीख रहे हैं उसको आपको अपने तक सीमित नहीं रखना है। आगे जब आप सीख जाएंगे सर्टिफिकेट तो आप लोगों को और कोई जागरूक करें, बताएं कि हमने इस एनएसएस कैंप में ये सीखा था, हमारे गुरुओं ने ये सिखाया था कि एनएसएस का कैंप का मतलब ये होता है, राष्ट्रीय सेवा योजना में ये कार्य किए जाते हैं। इस पर हमने आज इनसे करीब एक घंटे तक इसी बात पर चर्चा की।
मेरे साथ यहाँ गांव में मौजूद हैं शंकर शर्मा जी। हम इनसे भी बात करते हैं कि इनके गांव में जो शिविर लगा हुआ है, जो एनएसएस का जो शिविर लगा हुआ है, क्या कुछ गांव में कार्य हुआ है या नहीं हो पाया है, हम इनसे बातें करते हैं और कैसा इनको लगा अभी तक।
गांव में अच्छी तरह सफाई हो रही है, खूब सभी बच्चे गांव के सफाई अच्छी तरह कर रहे हैं, सभी खुश हैं।
कितने दिनों से ये कार्य चल रहा है?
ये चार दिन से चल रहा है। इतने वोट डालना, लेकिन वो जनानी हर घर में जाके लेटरिन फैटरिन वो करना, वो जागरूकता करना।
जो ये जो ये बच्चे आपको संदेश दे रहे हैं कि सफाई रखनी चाहिए उससे कुछ सबक सीखने को मिल रहा है या नहीं गाँव वालों को?
हाँ। हाँ हाँ मिल रहा सीखने को मिल रहा। मतदान के बारे में बोलते हैं, मतदान करो।